हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 11.3 का Question number 6। तो Question number 6 हमारा किस तरह से दे रखा है, इसमें दो पार्ट दे रखे हैं। पहला पार्ट कहता है ए वाला, from expressions using T and 4। तो टी और 4 को ऐड करके हमें एक्सप्रेशंस बनाने हैं। Use not more than one number operation, और हमें एक ऑपरेशन से ज़्यादा यूज नहीं करना है। Every expressions must have T in it, और हर एक्सप्रेशन में हमें टी को लेना है। तो यहाँ पे ए वाला पहले कर लेते हैं। तो देखो हमारे पास जो ऑपरेशंस होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। तो अब यहाँ पे हम पहले एडिशन का इस्तेमाल करते हैं। तो इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, टी प्लस फोर, और फोर प्लस टी अगर लिखें तो वो टी प्लस फोर सेम ही होता है। और नेक्स्ट आता है सब्सट्रैक्शन, तो यहाँ पे टी माइनस फोर, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, और यहाँ पे इसको लिख सकते हैं फोर माइनस टी। नेक्स्ट आता है मल्टीप्लिकेशन, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फोर टी, और टी फोर नहीं लिखते हैं, हमेशा नंबर पहले लिखते हैं, वेरिएबल बाद में लिखते हैं। नेक्स्ट आता है डिवीजन, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं फोर अपॉन टी और टी अपॉन फोर। तो ये हमारे एक्सप्रेशंस आ जाएंगे। अब आता है हम बी वाले पार्ट पे। तो बी वाला पार्ट क्या दे रखा है, from expressions using Y two and seven, every expression must have Y in it. तो यहाँ पे हमें एक्सप्रेशन बनाने हैं वाई टू सेवन को यूज करके, और हर एक्सप्रेशन में हमें वाई लेना है। आगे कहता है use only two number operations, this should be different. और यहाँ पे हमें दो ऑपरेशंस का इस्तेमाल करना है और वो भी अलग-अलग होने चाहिए। तो दो ऑपरेशन किस तरह से हो सकते हैं, positive negative, positive multiplication, positive division, और इस तरह से subtraction, multiplication, subtraction, division, multiplication और डिवीजन। तो इतने सारे ऑप्शन हो सकते हैं और इससे हमारे बहुत सारे जो है वो एक्सप्रेशंस बन जाएंगे। तो उनमें से हम कुछ ही लिखेंगे। बी वाला पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, देखो ये 2 दे रखा है, ये y दे रखा है, ये 7 दे रखा है। इसको हम लिख सकते हैं टू वाई प्लस सेवन, यानी y को हमने 2 से मल्टीप्लाई किया और 7 को ऐड कर दिया। और इसी का अगर हम उल्टा करें यानी two y minus seven subtract कर सकते हैं। एक एक्सप्रेशन इस तरह से लिख सकते हैं कि यहाँ पे 2 की जगह पर हम 7 ले लें और ये y माइनस टू कर दें, फिर यहाँ पे सेवन वाई प्लस टू कर दें। इसी तरह से हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं सेवन माइनस टू वाई लिख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे टू माइनस सेवन वाई लिख सकते हैं।
और हमारा क्या आ सकता है यहाँ पे y upon two plus seven लिख सकते हैं, y upon seven plus two लिख सकते हैं, y upon two minus seven लिख सकते हैं और y upon seven minus two लिख सकते हैं। इस तरह से हमारे और भी एक्सप्रेशंस हो सकते हैं जो कि आप अपने आप बना सकते हैं। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।